खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, आप देख रहे हैं Indiatime24 news. NMC यानी नेशनल मेडिकल कौंसिल बिल के विरोध में देश के 3 लाख डॉक्टर्स हड़ताल पर चल रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि इस बिल के पास होने से डॉक्टर्स को कड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि इमरजेंसी खुली रहेंगी, लेकिन अस्पतालों की OPD में शायद आपको डॉक्टर्स ना मिले। आईएमए के अध्यक्ष डॉक्टर जीपी सिंह व सचिव डॉक्टर जेडी रावत ने बताया कि हड़ताल के दौरान मरीजों को इमरजेंसी, कैजुअल्टी, आईसीयू और संबंधित सेवाएं मिलती रहेंगी। बिल में आईएमए की मांगों को शामिल नहीं किया गया है। इसकी कमेटी में नामित लोग हैं, जिसमें ज्यादातर नौकरशाह और राजनेता रहेंगे। 9 लोग ही चुने जाएंगे। इस वजह से चिकित्सा सेवा से पहले चिकित्सा शिक्षा पर असर पड़ेगा। अब आइए आपको इस पूरे बिल पर bhagathospital के doctor cmbhagat की ओपिनियन सुनाते हैं।
परेशानी का मुद्दा है, जो लोग घर से आते हैं दिखाने उनको परेशानी होती है। हड़ताल, क्योंकि गवर्नमेंट को और कोई बात समझ में नहीं आती। अगर परसों हड़ताल नहीं थी तो गवर्नमेंट ने उसको नोटिस भी नहीं किया, ठीक है ना। मीडिया ने कवरेज दिया उसको, लेकिन गवर्नमेंट ने नोटिस नहीं किया और उन्होंने लोकसभा में बिल पास कर दिया। अब इसका मतलब है कि आप बुलडोज करना चाहते हैं, आप सिस्टम को सुनना नहीं चाहते हैं और कंट्रोल में रखना चाहते हैं। अब कंट्रोल करने से अगर आपको लगता है कि सिस्टम सुधर जाएगा तो ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होगी। ये ठीक नहीं हो रहा है, क्योंकि इस बिल में और भी दो तीन मुद्दे हैं जो अभी क्लियर नहीं हुए हैं कि हर चीज़ कमीशन डिसाइड करेगा विदाउट एनी प्रोफेशनल एडवाइस। अभी हेल्थ एक प्रोफेशनल सब्जेक्ट है और बिना प्रोफेशनल एडवाइस के अगर ब्यूरोक्रेट्स जो सरकारी नॉमिनेटेड है, और मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन है कि ये जो सरकारी डॉक्टर्स की ओपिनियन लेके जो ब्यूरोक्रेट्स वगैरह डिसीजन लेते हैं, ये एक घटिया किस्म के फैसले होते हैं जिनका लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन नहीं होता। क्योंकि देश में जो हेल्थ है इस वक्त 20% भी सरकारी सिस्टम नहीं चला रहा, 80% प्राइवेट सिस्टम, और 80 में से भी 60% जो है वो छोटे प्राइवेट सिस्टम चला रहा है जो देश के कोने-कोने में सर्विस दे रहा है। सरकारी हॉस्पिटल तो गिने चुने कुछ शहरों में है और उनकी परफॉर्मेंस बिलो पार है और खर्चे हमसे जो है 4 गुना है। तो ऐसा सिस्टम ब्यूरोक्रेट्स ने डेवलप किया है। अगर वो अपने आप को शाबाशी देना चाहते हैं इन कामों के लिए तो मैं तो खैर उसका समर्थन नहीं कर सकता। इसके अलावा और जो मुद्दे हैं, एक तो है कि एग्ज़ाम के लिए जो बच्चे अपीयर होंगे उनको कैसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, क्या है, और क्या वो अगर एक बारी में नहीं कर पाते तो दूसरी बारी कैसे होगा। तीसरा मुद्दा इसमें आ रहा है कि एक ब्रिज कोर्स इन लोगों ने किया है। देश के कोनों-कोनों में हेल्थ केयर वर्कर्स की ज़रूरत है, पर उनको हेल्थ केयर वर्कर्स के तौर पे उनके एक लिमिटेड वो करके करना ज़रूरी है। उनको जब एट पार डॉक्टर्स के करने की कोशिश करेंगे, जिसका विरोध आईएमए अब से नहीं पिछले कई वर्षों से कर रही है, कि गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो प्रॉब्लम्स थी, प्रॉब्लम्स का सलूशन नहीं किया, प्रॉब्लम्स का सब्सटीट्यूशन किया। प्रॉब्लम्स का सलूशन होना चाहिए, ना कि सब्सटीट्यूशन करना चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या आती है कि देश में एमबीबीएस डॉक्टर्स की कमी है। देश में एमबीबीएस डॉक्टर्स को पेरिफेरी में सुविधा नहीं देते हैं। किसी गांव में भी अगर पोस्टिंग कर दें तो वो परिवार के साथ वहाँ नहीं रह सकता, तो वो वहाँ क्यों जाएगा? उसके बच्चे वहाँ पढ़ नहीं सकते, उसको कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, कोई सिक्योरिटी नहीं है, दवाइयाँ नहीं है, काम करने के औजार नहीं है, बस ये है कि शक्ल दिखा के वहाँ पे बैठे और कह दो जी मैं आया हूँ। तो फिर वो क्या करता है कि वो वहाँ जाता नहीं और कहीं और जाके बैठ जाता है। तो बजाय इन चीज़ों को समझने के, ये जो ब्यूरोक्रेट्स को उनको और जिम्मेदारी दी जा रही है, I don't know how they will behave, और सिस्टम इम्प्रूव करेगा या नहीं, सिस्टम में चेंज की आवश्यकता थी, ये सब महसूस कर रहे थे, लेकिन चेंज के भी एक डेमोक्रेटिक वे होना चाहिए। We are a democracy and ultimately democratic norms should prevail.
NMC bill है क्या, अब आप इसे समझिए। दरअसल अभी तक मेडिकल शिक्षा, मेडिकल संस्थान और डॉक्टर्स के रजिस्ट्रेशन संबंधित कार्य मेडिकल काउंसिल ऑफ india के अंतर्गत आते थे, लेकिन इस बिल के पास होने के बाद NMC medical council of India की जगह ले लेगा। बिल के तहत साढ़े तीन लाख नॉन मेडिकल लोगों को लाइसेंस देकर सभी प्रकार की दवाइयां लिखने और इलाज करने का कानूनी अधिकार दे दिया जाएगा, जिसका डॉक्टर्स विरोध कर रहे हैं। सीएमओ doctor नरेंद्र अग्रवाल की ओर से अलर्ट जारी किया गया है। राजधानी के सभी सरकारी चिकित्सा संस्थानों, महिला व पुरुष अस्पतालों, सीएचसी, पीएचसी के डॉक्टरों को मरीजों के इलाज देने के लिए अलर्ट जारी किया गया है, ताकि आईएमए की हड़ताल के दौरान मरीजों को इलाज के लिए परेशानी ना उठानी पड़े। आईएमए देश में डॉक्टरों और मेडिकल छात्रों की सबसे बड़ी संस्था है, जिसमें करीब 3 लाख सदस्य हैं। तो इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Indiatime24news। नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।